Hey guys, welcome back to my kitchen. So आज मैं बनाने वाली हूँ पानी पूरी का चटपटा पानी, जो कि हम यहाँ पे तीखा और मीठा पानी दोनों बनाने वाले हैं। तो अगर ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले तीखा पानी बना लेंगे। तो उसके लिए हमने लिया है यहाँ पे आधा कप पुदीना और यहाँ पे डाल देंगे हम थोड़ा सा धनिया। तो धनिया हमने यहाँ पे डंडे के साथ ही लिया हुआ है। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे तीखेपन के अनुसार इसमें मिर्ची। तो मैंने यहाँ पे छः मिर्ची ले ली है और अब यहाँ पे डालेंगे हम थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और दो लहसुन। तो उसे हमें अच्छी तरह से इसका पेस्ट बना लेना है। तो देखिए हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो अब बारी है इसे चटपटा बनाने की। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे सारे चटपटे मसाले। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे ले लेना है एक छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे दो छोटी चम्मच चाट मसाला। अब जो नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे जाएगी वो है हमारा पानी पूरी का मसाला। तो हमने यहाँ पे डेढ़ छोटी चम्मच पानी पूरी का मसाला ऐड कर दिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे स्वादानुसार काला नमक। तो हमने यहाँ पे एक चम्मच काला नमक और आधी छोटी चम्मच यहाँ पे हमने नॉर्मल नमक डाल दिया है। अब यहाँ पे बारी है पानी की। तो हम यहाँ पे इसमें डालेंगे चिल्ड ठंडा पानी। तो देखिए हम यहाँ पे एक लीटर पानी इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहे तो अपने हिसाब से यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इतनी क्वांटिटी के लिए मतलब जो हमारा हमने जो चटनी बनाया था उसके लिए एक लीटर पानी इनफ है। फिर हम यहाँ पे तीखेपन को बैलेंस करने के लिए इसमें डाल देंगे हमारा नींबू का रस। नींबू ऐड करने से जो हमारे पानी में तीखापन होता है वो थोड़ा बैलेंस हो जाता है। तो ये हमारा पानी रेडी हो चुका है। तो अब चलते हैं हम अपना मीठा पानी बनाने के लिए। तो उसके लिए हमने यहाँ पे वन फोर्थ कप इमली ले लिया है, उसकी हमने बी निकाल दी है। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे आधा कप गर्म पानी और हमें इसे यहाँ पे अच्छी तरह से तीस मिनट के लिए इसे ऐसे ही भिगो के रख देना है। तो अब आप यहाँ पे 30 मिनट के बाद देखेंगे कि जो हमारी इमली है वो एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। तो चलिए अब हम यहाँ पे एक ले लेते हैं मिक्सर ग्राइंडर। उसके बाद हम इसमें अच्छी तरह से इसे पीस लेते हैं। तो हमें यहाँ पे एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है हमारा इमली की चटनी के लिए। तो ये जो हमारा पानी बचा हुआ है इसे आप फेंके नहीं, इसे हमें यूज़ होने वाला है जब हम इमली की चटनी को पकाएंगे तब। तो देखिए अब हम चलते हैं इसे पेस्ट बना लेते हैं। तो जो हमारा पेस्ट है एकदम रेडी हो चुका है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमने जो यहाँ पे हमारी इमली की चटनी थी जो हमने अच्छे से पीस लिया है उसे ऐड कर दिया है। तो इसे हमें दो मिनट के लिए अच्छे से पहले चला लेना है। इसमें पहले पानी वगैरह कुछ ऐड नहीं करना है। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे जो हमारा एक्सेस पानी बचा हुआ था। अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे ये वन फोर्थ कप गुड़। तो ये हमने यहाँ पे ये काला वाला गुड़ ले लिया है। आप यहाँ पे चाहे तो कोई भी गुड़ यूज़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे ये वन फोर्थ कप चीनी। तो चीनी और गुड़ दोनों एकदम बैलेंस हो जाता है। तो इससे का क्या होता है, जो हमारी मीठी वाली चटनी होती है उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो आप यहाँ पे गुड़ और चीनी दोनों ही ऐड करें।
बस हमें इसे थोड़ा सा उबाल लेना है, हमें इसे यहाँ पे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो देखिए जो इसमें थोड़ा सा उबाल है वो आ चुका है। अब हम इसे निकाल के साइड में रख देते हैं, थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। तो अब बारी है हमारे मीठे पानी को भी चटपटा बनाने के लिए। तो उसके लिए हमने यहाँ पे आधा चम्मच काला नमक डाल दिया और एक चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे चाट मसाला। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। तो हमने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर ले लिया है। आप यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर यूज़ करें, जिससे जो हमारे पानी में टेस्ट आता है बहुत ही अच्छा आता है। अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि हमारी जो चटनी है थोड़ी सी पतली हो जाए। अब हमें इसे छान लेना है अच्छी तरह से। अभी ये बहुत मोटी और इसमें जो हमारे थोड़े इमली के दाने हैं वो थोड़े इसमें रह गए हैं। तो अब हम इसे चलते हैं, इसे छान लेते हैं। तो हमने यहाँ पे ले लिया है एक छन्नी, उसमें हमें ये पानी को अच्छी तरह से छान लेना है। तो देख सकते हैं जो अब हमारा पानी है एकदम रेडी हो चुका है। तो अब हमने यहाँ पे दोनों पानी बना के रेडी कर लिया है। अब हम चलते हैं इसके मसाले बनाने की तरफ। तो जो हमारी पानी पूरी में मेन मसाला लगता है उसके लिए हमने यहाँ पे ले लिया है तीन बड़े उबले हुए आलू और थोड़ा सा मटर। तो हमने यहाँ पे छः सात चम्मच मटर ले लिया है। उसके बाद हमें इसमें आलू और जो हमारा मटर है उसे अच्छी तरह से मैश कर लेना है। वैसे तो हमें मार्केट में प्लेन बॉईल ragda होता है, वही हमारे पानी पूरी में यूज़ होता है, लेकिन आज हम इसे थोड़ा मसालेदार बनाने वाले हैं। तो जो देखिए हमारा आलू और मटर है उसे हमें बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे ले लिया है आधी छोटी चम्मच काला नमक। अब हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं एक छोटी चम्मच चाट मसाला। तो उसके बाद अब हम यहाँ पे डाल देंगे हमारा तीखा पानी। तो इसका जो ragda में टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो जो हमारा यहाँ पे पानी पूरी में ragda और पानी का जो टेस्ट मिलेगा उसके बाद जो आपको पानी पूरी खाने का मज़ा आने वाला है वो बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो देखिए हमने इस तरह से कुछ ragda और जो हमारा पानी है उसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो फाइनली हमने यहाँ पे जो हमारे पानी पूरी का तीखा पानी और मीठा पानी होता है उसके साथ हमारा जो चटपटा ragda होता है उसे हमने बना के रेडी कर लिया है। सो I hope कि ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी and thank you so much guys for watching this video. Have a good day.